आज की इस वीडियो में हम Anopheles Mosquitos के बारे में स्टडी करेंगे। देखिए, हमने आपको पिछले वीडियो में क्यूलेक्स मॉस्किटोज के बारे में बताया था, तो हमने आपको वहाँ पर जो क्यूलेक्स मॉस्किटोज की लाइफ साइकिल को बताया था और जो है यहाँ पर हम Anopheles Mosquitos की लाइफ साइकिल को बताएंगे। यहाँ पर आपको थोड़ा सा डिफरेंस मिलेगा, क्योंकि देखिए जो Anopheles Mosquito है या फिर जो क्यूलेक्स मॉस्किटो था, दोनों में कुछ चीज़ें बिल्कुल सेम है, जैसे हैबिट और हैबिटेट जो मॉस्किटोज के जनरल चीज़ें हैं, जैसे हैबिटेट है, कहाँ पर मॉस्किटोज पाए जाते हैं, मॉस्किटोज का सबसे ज़्यादा डेवलपमेंट के लिए अच्छा एरिया क्या है, इन सब ये जो नॉर्मल चीज़ें हैं ये बिल्कुल सेम रहेंगी दोनों मॉस्किटोज में। लेकिन यहाँ पर होता क्या है कि जो Anopheles Mosquito है उसकी लाइफ साइकिल और जो क्यूलेक्स मॉस्किटोज था उसकी लाइफ साइकिल में आपको थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में हम इस Anopheles Mosquitos की पूरी लाइफ साइकिल के बारे में अच्छे से स्टडी करेंगे। तो हमने आपको पिछले वीडियो में क्यूलेक्स मॉस्किटोज के बारे में बताया था, अगर आप वो वीडियोज नहीं देखे हैं तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के प्लेलिस्ट के माध्यम से भी देख सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं इस Anopheles Mosquitos को। Anopheles Mosquitos, देखिए अगर हम Anopheles Mosquitos की बात करें तो Anopheles Mosquito जो है वह ऐसे एरिया जहाँ पर बहुत ज़्यादा नमी रहती है, इसके अलावा पानी इकट्ठा रहता है, तो ऐसे एरियाज पर मॉस्किटोज पाए जाते हैं। और जो Anopheles Mosquitos होता है उसके लिए भी यही स्थान है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इन सब चीज़ों को आगे ही क्लियर कर लेंगे, लेकिन सबसे पहले हम यहाँ पर जो इसका क्लासिफिकेशन यानी कि जो इसका सिस्टमेटिक पोजीशन है इसको हम देख लेते हैं। फाइलम आर्थ्रोपोडा से बिलोंग करता है जो मॉस्किटोज, Anopheles Mosquitos है फाइलम आर्थ्रोपोडा से बिलोंग करता है। साथ ही साथ हमने आपको क्यूलेक्स में भी यही सब बताया था, यहाँ पर सिर्फ आपको यहाँ पर जीनस से अलग मिलेगा, बाकी सब चीज़ें सेम मिलेंगी। देखिए आर्थ्रोपोड्स जो होते हैं जिनमें ज्वाइंटेड लेग्स पाए जाते हैं, सबसे अच्छा उसका कैरेक्टर्स है और बॉडी उनकी सेगमेंटेड होती है, तो आप इन सब जनरल चीज़ों को जानते भी होंगे। और क्लास इसका जो है वह इंसेक्टा है। इंसेक्टा यानी कि एक इंसेक्ट के अंतर्गत ये सब चीज़ आते हैं। और इसके अलावा ऑर्डर जो इसका डिप्टेरा है, जीनस जो यहाँ पर एनाफ्लीज है। अब देखिए जो Anopheles Mosquito है इसकी बहुत सारी स्पीसीज हैं, तो इन सब चीज़ों को अभी हम आगे देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो Anopheles Mosquitos है इसको सबसे पहले किसने डिस्कवर किया था। तो यहाँ पर Anopheles mosquitoes was first discovered by J W Meigen in eighteen hundred eighteen। तो ये जो साइंटिस्ट हैं इन्होंने सबसे पहले मॉस्किटो जो Anopheles Mosquitos है इसको सबसे पहले डिस्क्राइब्ड किया था। अगर यहाँ पर और भी जो चीज़ें यहाँ पर मेंशन की गई है, जैसे देखिए जो मॉस्किटोज होते हैं, मॉस्किटोज का काम ही है कि वह नेक्टर्स जो रहते हैं यानी कि फ्लावर्स के नेक्टर्स और उनके जूस जो रहते हैं उसको ही सक करके अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन बट यहाँ पर होता क्या है कि जो फीमेल मॉस्किटोज होती है फीमेल मॉस्किटोज को एग लेइंग करना रहता है तो इसके एग के डेवलपमेंट के लिए जो फीमेल मॉस्किटोज होती है वह ब्लड को सक करती है। देखिए एग के डेवलपमेंट के लिए उसके बॉडी के अंतर्गत एग का डेवलपमेंट हो रहा है तो उस एग के डेवलपमेंट के लिए प्रोटीन की ज़रूरत होती है और अपनी इस प्रोटीन की ज़रूरत को वह एनिमल्स के ब्लड से पूरा करती है। तो इसीलिए वह जो फीमेल मॉस्किटोज होती है वही ब्लड को सक करती है और जो मेल मॉस्किटोज होते हैं वे ब्लड को सक नहीं करते, उनके पास ऐसा माउथ पार्ट्स भी नहीं रहता कि वे ब्लड को सक कर सके। वे सिर्फ फ्लावर्स के जो जूसेज रहते हैं, इसके अलावा नेक्टर्स वगैरह रहते हैं, वहीं पर पाए जाते हैं, वहीं पर अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करते हैं। तो कुल मिलाकर जो फीमेल मॉस्किटोज होती है वही ब्लड को सक करती है। इसके अलावा जो एनाफिलीज मॉस्किटोज यहाँ पर जैसे इसमें जो चीज़ें लिखी गई हैं, ये many mosquitoes species transmit the disease. देखिए जो एनाफिलीज की मॉस्किटो स्पीसीज है, यानी कि जो एनाफिलीज मॉस्किटोज की स्पीसीज है, बहुत सारी ऐसी स्पीसीज हैं जो सिर्फ डिजीज़ का ट्रांसमिशन करती हैं। देखिए ये मच्छर जो आपको दिखते हैं, जो मॉस्किटोज हैं, ये सिर्फ देखने में छोटे लगते हैं, काम में बहुत ख़तरनाक करते हैं। ये करते क्या है कि जो डिफरेंट टाइप्स के जो डिजीज होती हैं एक ह्यूमन से दूसरे ह्यूमन में ट्रांसमिट करते हैं, तो इनका ट्रांसमिशन का काम बहुत अच्छा होता है। तो अगर हम यहाँ पर एनाफिलीज मॉस्किटोज की बात करें तो देखिए यहाँ पर जो एनाफिलीज की लगभग थर्टी टू फोर्टी जो स्पीसीज हैं वही मॉस्किटोज की ऐसी स्पीसीज है, यानी कि यहाँ पर जो थर्टी टू फोर्टी एनाफिलीज जो मॉस्किटोज की स्पीसीज है वही ह्यूमन में पैरासाइट के रूप में यानी कि वर्क करते हैं, जैसे प्लाज जो प्लाज्मोडियम होता है और जिसके द्वारा मलेरिया कॉज होता है, यानी कि मलेरिया के लिए रिस्पॉन्सिबल सिर्फ थर्टी टू फोर्टी एनाफिलीज की स्पीसीज हैं जो कि मलेरिया के लिए रिस्पॉन्सिबल है, यानी कि प्लाज्मोडियम की जो स्टेज है इसको ये कंप्लीट कराते हैं। तो हमने आपको बता दिया ये जो मॉस्किटोज हैं ये बहुत ख़तरनाक हैं। अगर हम यहाँ पर कुछ इसके हैबिट और हैबिटेट की बात करें, देखिए जो मॉस्किटोज हैं, मॉस्किटोज के लिए सूटेबल प्लेसेज यही है कि जहाँ पर नमी रहेगी, पानी इकट्ठा होगा और गंदे पानी रहेंगे, वहीं पर मॉस्किटोज के डेवलपमेंट के लिए वह अच्छी जगह होती है। तो कुल मिलाकर हैबिट और हैबिटेट इसका यही है। The larva of Anopheles mosquito have been found in fresh water, salt water, marshes, swamp, rice field, grassy ditches, river and small temporary rainfall. तो हमने आपको बता ही दिया कि जो लार्वा मॉस्किटोज के लार्वा जो हैं इनके अच्छे डेवलपमेंट के लिए फ्रेश वाटर यानी कि तालाब वगैरह जो यहाँ पर साल सलाइन वाटर भी यहाँ पर चलेगा, और साथ ही मार्सी यहाँ पर नमी बहुत ज़्यादा रहती है, जो नाले वगैरह रहते हैं, जो रिवर है, ये सब जो चीज़ें हैं उसके लिए एक अच्छा स्थान है जहाँ पर मॉस्किटोज आपको मिल जाएंगे बड़ी आसानी से। तो ये सब चीज़ें हैं हैबिट और हैबिटेट के अंतर्गत। अगर इसके बाद इसके कुछ हम स्ट्रक्चर की बात करें तो देखिए जो मॉस्किटोज का स्ट्रक्चर होता है, जो अदर मॉस्किटोज हैं, like other mosquitoes Anopheles have slender bodies. जो अदर मॉस्किटोज हैं उन्हीं की तरह जो एनाफिलीज मॉस्किटोज है उसकी बिल्कुल सिलेंड्रिकल बॉडीज होती है।
इसकी जो बॉडी रहती है यानी एनाफिलीज जो मॉस्किटोज है इसकी बॉडी जो रहती है वह थ्री रीजन में डिवाइड रहती है, हेड, थोरैक्स और एब्डोमेन। ये तीन स्टेजेज में यानी कि थ्री, थ्री रीजन में जो ये एनाफिलीज मॉस्किटोज होती है उसकी बॉडी जो रहती है वह डिवाइड रहती है। एनाफिलीज क्या जो भी मॉस्किटोज क्यूलेक्स हो गए, जो भी मॉस्किटोज हैं उनकी जो बॉडी रहती है वह हेड, थोरैक्स और एब्डोमेन में डिवाइडेड रहती है। इसके अलावा the colour of Anopheles mosquitoes is dark brown to black colour. जो एनाफिलीज मॉस्किटोज का कलर, कलर होता है वह ब्राउन कलर का होता है, इसके अलावा ब्लैक कलर का भी होता है। तो ये चीज़ें हो गई स्ट्रक्चर से रिलेटेड। और यहाँ पर आपको याद रखना है कि जो मॉस्किटोज की बॉडी रहती है वह थ्री रीजन में डिवाइडेड रहती है, हेड, थोरैक्स और एब्डोमेन में। तो इसके बाद हम इसमें देखते हैं इसकी लाइफ साइकिल को। तो लाइफ साइकिल में सबसे पहले हम इस थ्योरी को कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद हम फिगर के माध्यम से अच्छे से क्लियर कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं life cycle of Anopheles mosquitoes. देखिए ये जो एनाफिलीज मॉस्किटोज की लाइफ साइकिल है कुल मिलाकर फोर स्टेज में कंप्लीट होती है। पहले करते क्या है, देखिए सबसे पहले होता क्या है कि जो मेल फीमेल रहते हैं वो मेटिंग करते हैं। मेटिंग के तुरंत बाद जो मेल मेंबर रहता है मॉस्किटोज का उसकी डेथ हो जाती है। इसके अलावा जो फीमेल मॉस्किटोज रहती है वह एग लेइंग करती है। आफ्टर एग लेइंग जो फीमेल मॉस्किटोज है उसकी भी डेथ हो जाती है। तो यहाँ पर एग लेइंग कहाँ पर करेगी वह, एक्वेटिक मीडियम पे करेगी। एक्वेटिक मीडियम का मतलब जहाँ पर उसे वाटर मिल जाएगा, कहीं पर रुका पानी मिल गया या फिर नाले वगैरह हो गए, तालाब वगैरह हो गए, रिवर वगैरह हो गई, तो वहाँ पर वो एग लेइंग करेगी। एग लेइंग करने के बाद फिर एग जो रहेंगे दो चार दिन के बाद फिर वे लार्वा में कंप्लीट होंगे। लार्वा फिर कुछ दिनों के बाद प्यूपा में कम डेवलप हो जाएगा। इसके बाद फिर लास्ट में इमेगो की स्टेज आती है जिसे हम लोग एडल्ट बोलते हैं। तो कुछ इस तरीके से जो एनाफिलीज मॉस्किटोज की लाइफ साइकिल है वह कंप्लीट होती है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले एक एक को डिटेल करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम देखते हैं एक के बारे में। देखिए एग के अंतर्गत जो चीज़ें मेंशन की गई है, Anopheles female lays about fifty to two hundred egg per oviposition, यानी कि जो एनाफिलीज मॉस्किटोज होती है वह एक बार में लगभग fifty to two hundred egg को ले करती है ऑन the aquatic medium. और इसके बाद क्या होता है, the egg of Anopheles are spindle shaped pointed at both end, यानी कि जो एनाफिलीज मॉस्किटोज के जो एग होते हैं वह स्पिंडल शेप होते हैं और दोनों एंड पर पॉइंटेड होते हैं। इसके अलावा provided with a pair of lateral float, और यहाँ पर एक इसमें एक वन पेयर लेटरल फ्लोट पाया जाता है जो कि उनको तैरने में, वाटर सरफेस पर फ्लो करने में हेल्प करता है। एक लेटरल फ्लोट पाया जाता है। Light single and found floating horizontally on surface of water stagnant water. तो ये जो रहते हैं आसानी से मूव करते हैं, तैरते हैं स्टैगनेंट वाटर या फिर जो जिस वाटर में एग रहेंगे।
इसके अलावा the egg are hatch within two to three days, जो एग होते हैं वह दो से तीन दिन में हैच आउट हो जाते हैं। उसके बाद फिर ये देखिए, ये जो हैचिंग है, जो मॉस्किटोज में एग की जो हैचिंग है वह उसके टेम्परेचर में भी डिपेंड करती है, एटमॉस्फेयर का कैसा टेम्परेचर है इसके ऊपर डिपेंड करती है। लेकिन अगर नॉर्मल टेम्परेचर है तो लगभग दो से तीन दिन में जो एग होते हैं वे हैच आउट हो जाते हैं। ये चीज़ जो रहती है वह टेम्परेचर पर डिपेंड करती है। तो उसके बाद जब ये हैच आउट हो जाते हैं तो इसके बाद अपनी नेक्स्ट स्टेज में चले जाते हैं। नेक्स्ट स्टेज जो होती है इसकी वह लार्वा की स्टेज होती है। अब देखिए ये जो लार्वा है, लार्वा में जब ये चले जाएंगे तो the larva head contain mouth brushes used for feeding. देखिए लार्वा जो होता है, लार्वा का जो हेड होता है, लार्वा का जो हेड होता है वो माउथ ब्रशेस को कंटेन करता है और फॉर the feeding, feeding के लिए। इसके अलावा the Anopheles larva lack a respiratory siphon. आपको यहाँ पर ध्यान देना है, हमने आपको पिछले वीडियो में क्यूलेक्स मॉस्किटोज के बारे में बताया था, तो वहाँ पर जो चीज़ें थी लार्वा के अंतर्गत एक रिस्पायरेटरी साइफान पाया जाता था, जिसे हम लोग ब्रांचियल साइफान बोलते थे। तो यहाँ पर जो एनाफ्लीज मॉस्किटोज जो है, एनाफ्लीज मॉस्किटोज के अंतर्गत ये जो रिस्पायरेटरी साइफान होते हैं वे नहीं पाए जाते हैं। इसके अलावा the larva breathe through spiracle and feed and algal bacteria. अब देखिए जब यहाँ पर रिस्पायरेशन के लिए रिस्पायरेटरी साइफान नहीं पाया जाएगा तो उसके जगह पर ये जो एनाफ्लीज मॉस्किटोज होती हैं उसके लार्वा में जो स्पायरिकल पाए जाते हैं। स्पायरिकल की वजह से जो एनाफ्लीज मॉस्किटोज के जो लार्वा होते हैं वे ब्रीथिंग करते हैं and feed on algal bacteria, और जो एल्गी वगैरह और जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म वगैरह हैं इनको भी फीड करते हैं, खाते हैं। इसके अलावा आफ्टर थ्री टू फोर्टीन डेज, लगभग तेरह से तीन से चौदह दिन में लार्वा चेंज इनटू प्यूपा, उसके बाद जो ये लार्वा है वह प्यूपा में चेंज हो जाता है। तो प्यूपा में जब ये चेंज हो जाएंगे तो प्यूपा की जो अगली स्टेज है तो प्यूपा में होगा क्या, pupa is also known as tubular. जो प्यूपा की स्टेज होती है उसे ट्यूबुलर बोलते हैं और यह कामा शेप होती है। प्यूपा की जो स्टेज होती है वह कॉमा शेप होती है, इसे हम लोग ट्यूबुलर बोलते हैं। आपको याद रखना, अगर आपके यहाँ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं तो ये जो इसके प्यूपा की स्टेज क्या है और इसके अलावा मॉस्किटोज के लार्वा को क्या बोलते हैं, ये सब जो क्वेश्चन होते हैं ये वहाँ पर पूछे जाते हैं। तो वहाँ पर जो एनाफिलीज मॉस्किटोज है उसका जो शेप होता है वह कॉमा शेप होता है। प्यूपा की जो स्टेज स्टेज होती है वो कॉमा शेप होती है और इसके अलावा जो इस मास जो एनाफिलीज मॉस्किटोज के प्यूपा होते हैं उसे हम लोग ट्यूबुलर बोलते हैं। इसके अलावा जो ये एनाफिलीज मॉस्किटोज में जो प्यूपा की स्टेज होती है, the head and thorax are merge into cephalothorax. इसमें जो हेड और थोरेक्स का रीजन होता है प्यूपा की स्टेज में वह सिफाइलोथोरेक्स में मर्ज हो जाता है। Three cephalothorax respiratory triplet for respiration. इसमें तीन सिफाइलोथोरेक्स जो रहते हैं वो मिलकर एक रिस्पायरेशन के लिए इनको हेल्प करते हैं।
तो यहाँ पर इसके बाद ये जो प्यूपा रहता है, प्यूपा के बाद इसकी नेक्स्ट स्टेज जो होती है वह एडल्ट की आती है। Anopheles can develop from egg to adult minimum in five days. Anopheles की जो अवस्था होती है लाइफ साइकिल में, वह एग से एडल्ट में चेंज होने के लिए मिनिमम जो टाइमिंग होती है वह पाँच दिन होती है। कुल मिलाकर फाइव डेज के अंतर्गत ये जो एनाफिलीज होते हैं एग लेइंग करते हैं। एग लेइंग के पाँच दिन के अंदर में यानी कि फाइव डेज में ये एडल्ट में चेंज हो जाते हैं, अगर सब कंडीशन ठीक ठाक रहा तो, यानी कि अगर एटमॉस्फेयर का कंडीशन ठीक ठाक रहा, सूटेबल एनवायरनमेंट अगर इनको मिल गया तो इनकी लाइफ को एक नई जनरेशन देने के लिए एग लेइंग करेंगे तो उसके बाद लगभग पाँच दिनों के बाद इनकी एक नई जनरेशन तैयार हो जाती है। But it can take up to ten to fourteen days in tropical condition. अगर ट्रॉपिकल कंडीशन है तो वहाँ पर ये लगभग टेन टू फोर्टीन डेज लेते हैं अपने नए जनरेशन को डेवलप करने के लिए। तो ये सब चीज़ें हो गई जो मॉस्किटोज है, यानी कि एनाफिलीज जो मॉस्किटोज है उसकी लाइफ साइकिल से रिलेटेड। अब यहाँ पर हम फीमेल मॉस्किटोज के लाइफ साइकिल को इस फिगर के माध्यम से क्लियर कर दे रहे हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये एडल्ट फीमेल मॉस्किटोज है जो कि एग लेइंग करती है और एग लेइंग या लगभग एक बार में या फिफ्टी से टू हंड्रेड एग एक बार में या एग लेइंग करती है ऑन the aquatic medium, यानी कि वाटर वगैरह जो रहता है उसमें एक बार में या लगभग फिफ्टी टू टू हंड्रेड एग एक बार में या रिलीज करती है अपनी बॉडी के अंदर से। इसके अलावा इसके जो इसके जो एग होते हैं, एग जो होते हैं ये आपने क्यूलेक्स में देखा था, क्यूलेक्स के जो एग थे वे सिगार शेप थे, लेकिन इसके जो एग होते हैं ये सिगार शेप नहीं होते। इसमें आप देख रहे हैं एयर फीट पाए जा रहे हैं, इसकी वजह से वाटर पर ऐसे तैरते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देख रहे हैं यह एक सिंगल एग है, यहाँ पर एयर फीट लगे हैं। और ये जो एग होते हैं या कुछ समय के बाद दो से तीन दिन के बाद ये जो एग्स होते हैं ये अपनी नेक्स्ट स्टेज यानी कि जिसे हम लार्वा की स्टेज बोलते हैं, लार्वा की स्टेज में चले जाते हैं। और ये इसकी लार्वल स्टेज है, लार्वल स्टेज है। यहाँ पर आप देख रहे हैं इसमें एक कंपाउंड आइज पाए जाते हैं। इसके अलावा फीडिंग के लिए इसमें ब्रशेज पाए जाते हैं। हमने आपको थ्योरी में इसे कंप्लीट अच्छे से बताया भी है। और भी चीज़ें जैसे यहाँ पर टू स्पाइरिकल्स पाए जाते हैं। इन स्पाइरिकल्स की हेल्प से ये जो लार्वा होता है यह वाटर के ऊपरी ऊपरी सतह पर, यानी कि ये जो पूरा लार्वा रहता है ये वाटर के नीचे नीचे रहता है, लेकिन ये अपने स्पाइरिकल को वाटर के एकदम बिल्कुल ऊपर की तरफ यह रखता है और जिससे यह ब्रीथिंग करता है। तो यह स्पाइरिकल की मदद से ब्रीथिंग करता है। इसके अलावा यहाँ पर एक ट्रैकियल गिल्स इसमें पाई जाती है। तो ये सब जो चीज़ें हैं ये लार्वा से रिलेटेड है। और इसके बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जो इसकी जो नेक्स्ट स्टेज है, यानी कि लार्वा के बाद इसकी जो नेक्स्ट स्टेज है वह प्यूपा की स्टेज है। प्यूपा में आप देख रहे हैं इसमें एंटीनी पाई जाती हैं। इसके अलावा इसमें कंपाउंड आइज रहती हैं और यहाँ पर आप देख रहे हैं पैडल्स हैं। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो के लाइफ साइकिल से रिलेटेड हैं। तो अगर आप ये फिगर बनाना चाहें तो फिगर भी ड्रॉ कर सकते हैं।
अब यहाँ पर हम इसके प्रिवेंशन और कंट्रोल को देख लेते हैं, यानी कि मॉस्किटो जो होते हैं उसको हम किस तरीके से प्रिवेंशन कर सकते हैं और रोकथाम कर सकते हैं इन सब चीज़ों के बारे में। देखिए, सबसे सूटेबल अगर कोई चीज़ें हैं तो सबसे अगर कोई इंसेक्ट है बहुत ज़्यादा हार्मफुल है हमारे लिए या फिर जो प्लांट्स के लिए या फिर किसी भी चीज़ों के लिए, तो सबसे अच्छी चीज़ें यही है कि जहाँ पर वो पाया जा रहा है उसके प्लेसेज को ही ख़त्म कर दिया जाए। एलिमिनेशन ऑफ ब्रीडिंग प्लेसेज, अगर हम उसके ब्रीडिंग के प्लेसेज को समाप्त कर देंगे तो जाहिर सी बात है वहाँ से उसकी जनरेशन आगे नहीं बढ़ेगी, तो इससे कुछ रोकथाम हो जाएगा। अगर जो मॉस्किटोज के डेवलपमेंट के लिए जो एटमॉस्फेयर यानी कि जो सूटेबल कंडीशन है, सूटेबल कंडीशन का मतलब जहाँ पर पानी इकट्ठा होता है, इसके अलावा कुछ एक्वेटिक मीडियम जैसे नाले वगैरह हैं और रुके हुए पानी हैं, तो वहाँ पर अगर बराबर पानी इकट्ठा नहीं होगा तो वहाँ पर ये जो मॉस्किटोज के लार्वा जो है डेवलप नहीं करेंगे, तो इनसे जो मॉस्किटोज हैं उनकी संख्या में कमी आएगी। तो mosquito depend upon aquatic habitat for larval development. जो मॉस्किटोज होते हैं वे एक्वेटिक मीडियम पर डिपेंड होते हैं अपने लार्वल के डेवलपमेंट के लिए। तो सबसे अच्छा यही है अगर उनका जो एक्वेटिक मीडियम उनको समाप्त कर दिया जाए तो वहाँ से मॉस्किटोज का डेवलपमेंट नहीं होगा। इसलिए यहाँ पर most fundamental control is the elimination of breeding places by draining, filling and dewatering. Dewatering किया जाए, जहाँ पर वाटर इकट्ठा है उसको समाप्त किया जाए, जो नाले वगैरह हैं उसको साफ़ करा दिया जाए। तो इसके अलावा जो ब्रीडिंग प्लेसेज हैं उसको ख़त्म कर दिया जाए, जहाँ पर पानी इकट्ठा, स्टैगनेंट वाटर इकट्ठा हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा झाड़ी वगैरह है, तो इन सबको साफ़ कर कर जो मॉस्किटोज है उनकी संख्या में कमी की जा सकती है। इसके अलावा destruction of larval and pupae, उसके जो लार्वा हैं और प्यूपा हैं उसको समाप्त कर कर। देखिए, अगर कहीं पर पानी इकट्ठा है तो वहाँ पर एक एक जो मॉस्किटोज रहेंगे यानी कि फीमेल मेंबर जो रहेगी वहाँ पर एग लेइंग कर देगी, तो वहाँ पर अगर मॉस्किटोज को समाप्त करना है तो सबसे सही है कि वहाँ पर अगर हम उसके लार्वा को ही डेथ कर दें, यानी कि अगर वाटर में हम कुछ क्रूड ऑयल हो गए, केरोसिन ऑयल हो गए, अगर इनका हम यूज कर देंगे तो वहाँ पर होगा क्या कि इनकी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करने के लिए लार्वा की स्टेज से इनको गुजरना पड़ता है। और जो मॉस्किटोज की लार्वा की स्टेज जो होती है वह ब्रीथिंग करती है, पूरी बॉडी जो रहती है वाटर के अंतर्गत रहती है, लेकिन अगर क्यूलेक्स मॉस्किटो है तो वहाँ पर उसकी जो ब्रांचियल साइफन रहेगी वह वाटर के बिल्कुल ऊपरी सतह पर रहेगी, वहाँ से वह रिस्पायरेशन करेगा। इसके अलावा अगर एनाफ्लीज है तो एनाफ्लीज में यहाँ पर स्पायरिकल पाए जाएंगे, वहाँ से वो ब्रीथिंग करेंगे। तो यहाँ पर जब क्रूड ऑयल या पेट्रोलियम उनके बॉडी यानी कि जो क्रूड ऑयल और पेट्रोलियम है जब वाटर में डाल दिया जाएगा तो पूरी एक फिल्म के रूप में वाटर पर पड़ जाएगी, एक परत के रूप में जम जाएगी, जिससे जो इनके लार्वा हैं सफोकेशन के कारण इनकी डेथ हो जाएगी। तो ये सबसे अच्छा उपाय ये भी है कि अगर हम जहाँ पर पानी इकट्ठा हुआ है वहाँ पर अगर हम इस क्रूड ऑयल का छिड़काव कर दे, स्प्रेइंग कर दे, तो उससे जो मॉस्किटोज है उनकी संख्या में कमी आएगी। इसके अलावा लार्विसाइड फिश गैम्बूसिया स्पीसीज में भी employ to keep the pond for mosquitoes free. देखिए जिनके यहाँ तालाब वगैरह है, अगर वहाँ पर मॉस्किटोज बहुत ज़्यादा है तो ये जो मॉस्किटोज के लिए एक फिशेज आती हैं, यानी कि ये सब लार्विसाइड फिशेज होती हैं, कुछ गैम्बूसिया स्पीसीज की जो फिशेज हैं अगर उसमें उसको डाल दिया जाए तो ये जो गैम्बूसिया स्पीसीज की जो फिशेज है वो पूरे जो लार्वा रहेंगे मॉस्किटोज को उसको वह फीड कर जाएगी, खा जाएगी, जिससे जो मॉस्किटोज है उनकी लाइफ साइकिल आगे नहीं बढ़ पाएगी। इसके अलावा कुछ लार्विसाइड जैसे डस्ट वगैरह हो गए, डीडीटी हो गया, बीएससी हो गया, इसका भी छिड़काव करके हमें इसको कुछ रोकथाम कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल बिल्कुल एकदम नॉर्मल सी चीज़ें हैं, ये आप इसे लिख भी लेंगे आसानी से। और भी चीज़ें जैसे हैं डिस्ट्रक्शन ऑफ एडल्ट मॉस्किटोज और डिफेंस अगेंस्ट मॉस्किटो बाइट। तो यहाँ पर ऐसे है जो एडल्ट मॉस्किटोज है उनको ख़त्म कर दिया जाए। बहुत सारे ऐसे स्प्रेयर आते हैं, इसके अलावा और भी बहुत सारे इक्विपमेंट आते हैं जिनका यूज करके जो एडल्ट मॉस्किटोज है अगर उनको हम भगा देंगे, उनको मार देंगे तो जो मॉस्किटोज है उनका डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा। तो ये जितने भी मार्केट में इक्विपमेंट मिलते हैं ये कहीं ना कहीं मॉस्किटोज को भगाने में सक्षम तो है, लेकिन कहीं ना कहीं अदर डिजीज़ को कॉज कर देते हैं बॉडी के अंतर्गत। तो सबसे अच्छा यही है कि मॉस्किटोज नेट का यूज करना चाहिए सोने के लिए, और इन सब जो मॉडर्न इक्विपमेंट है इन सब का यूज कम ही करें तो बेहतर है। इसके अलावा डिफेंस अगेंस्ट मॉस्किटोज बाइट, हमें मॉस्किटोज को काटने से बचना चाहिए। अगर मॉस्किटोज हमें काटेगा नहीं तो हमारे अंदर बॉडी के अंतर्गत डिजीज़ का ट्रांसमिशन नहीं होगा। जब डिजीज़ का ट्रांसमिशन नहीं होगा तो हमारे बॉडी के अंतर्गत डिजीज़ नहीं होगी। तो यही सब चीज़ें हैं कि हमें मॉस्किटोज से काटने से बचना चाहिए। इसके लिए आप जो भी चीज़ें जैसे मॉस्किटोज नेट का यूज कर सकते हैं सोते समय, या फिर जो भी स्प्रेयर वगैरह है। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी क्रीम आती है जिनका यूज करने पर मॉस्किटोज बाइट नहीं करते। लेकिन ये जो केमिकल मेथड होते हैं कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा हार्मफुल भी होते हैं। तो यही सब चीज़ें हैं मॉस्किटोज के अंतर्गत। तो आज की इस वीडियो में हमने मॉस्किटोज के बारे में आपको अच्छे से बताया, खास करके जो Anopheles Mosquitos है उसकी पूरी लाइफ साइकिल के बारे में आपको अच्छे से कंप्लीट करा दिया है। साथ ही साथ प्रिवेंशन और कंट्रोल को भी हमने कंप्लीट किया। तो अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो आप इसे लाइक ज़रूर करें और साथ ही साथ दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें।